नमस्कार दोस्तों, the learner point में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज अपन करेंगे मूल कर्तव्य और नीति निदेशक तत्वों के महत्वपूर्ण प्रश्न। इन प्रश्नों के दोस्तों आप जवाब देने की कोशिश करना और देखना आप कितने सही कर पाते हैं, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना। तो सबसे पहले दोस्तों मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्यों के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूं दोस्तों। मूल कर्तव्य भारत के मूल संविधान में नहीं थे। कुछ बातें याद रखना आप, मूल कर्तव्य भारत के मूल संविधान में नहीं थे। ये स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के ऊपर दोस्तों बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भाग चार क में जोड़े गए। भाग चार, भाग चार क या एक में जोड़े गए थे दोस्तों, ठीक है। और अनुच्छेद पूछ ले तो अनुच्छेद इक्यावन क। और जोड़े कितने गए थे दोस्तों मौलिक कर्तव्य? दस जोड़े गए थे उस टाइम। कितने जोड़े गए? दस जोड़े गए थे। बाद में दोस्तों ग्यारहवां मूल कर्तव्य छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में हुआ। कब हुआ? दो हज़ार दो में छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था। उसके तहत निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा जो कि छः से चौदह वर्ष तक बच्चों वाली, वो ग्यारहवां मूल कर्तव्य जोड़ा गया। बस इतनी कहानी है मूल कर्तव्यों में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मूल कर्तव्य का पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है। मूल कर्तव्य में शामिल नहीं है राष्ट्र ध्वज का आदर, सामाजिक संस्कृति का परिरक्षण, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास, स्वच्छता बनाए रखना। तो मूल कर्तव्य में शामिल क्या नहीं है? स्वच्छता बनाए रखना। नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत मूल कर्तव्यों की व्याख्या की गई है? अनुच्छेद इक्यावन के, अनुच्छेद बावन के, अनुच्छेद पचास के या अनुच्छेद पचास। तो अनुच्छेद इक्यावन के के अंतर्गत मूल कर्तव्यों की क्या की गई है? व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, संविधान में मूल कर्तव्यों का समावेश कब किया गया? सन उन्नीस सौ चौहत्तर, सन उन्नीस सौ पिचहत्तर, सन उन्नीस सौ छिहत्तर या सन उन्नीस सौ अठहत्तर। तो संविधान में मूल कर्तव्यों का समावेश कब किया गया? सन उन्नीस सौ छिहत्तर। नेक्स्ट देखिए, संविधान में मूल कर्तव्यों के समावेश के लिए कितने किसने सिफारिश की? संविधान में मूल कर्तव्यों के समावेशन के लिए किसने सिफारिश की? सरकारिया आयोग, स्वर्ण सिंह समिति, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वर्ण सिंह समिति ने संविधान में मूल कर्तव्यों के समावेश करने की सिफारिश की। नेक्स्ट है, मूल कर्तव्यों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? भाग तीन, भाग चार ख, भाग चार क, भाग छह क। तो दोस्तों मूल कर्तव्यों का समावेश भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? भाग चार क। <clears throat> नेक्स्ट है, देश की रक्षा करना और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करना किस कर्तव्य का वर्णन है?
भारत का प्रधानमंत्री, सेनापति, मतलब किसका कर्तव्य है? प्रधानमंत्री का, सेनापति का, राष्ट्रपति का या भारतीय नागरिक का? यानी देश की रक्षा करना और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की, यानी आह्वान का मतलब देश संकट की स्थिति में हो तो बुलाया जाए <clears throat> तो राष्ट्र की सेवा करना, ये प्रत्येक भारतीय नागरिक का क्या है? कर्तव्य है। नेक्स्ट है, संविधान में दस मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारतीय संविधान में दस मूल कर्तव्यों को शामिल करने का प्रावधान किस देश से लिया गया? तो पूर्वी सोवियत संघ, याद रखना पूर्वी सोवियत संघ या रूस आ जाए तो भी सही है, ठीक है, पूर्वी सोवियत संघ या रूस से। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस एक को मूल कर्तव्य के रूप में नहीं किया गया है, शामिल नहीं किया गया है? भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस एक को मूल कर्तव्य के रूप में शामिल नहीं किया गया है? तो देखिए दोस्तों, संविधान का पालन या आदर करना, अल्पसंख्यकों की रक्षा करना, स्वतंत्रता के लिए प्रेरक उच्च आदर्शों का पालन करना, भारत की प्रभुत्ता एवं अखंडता की रक्षा करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अल्पसंख्यकों की रक्षा करना, ये मूल कर्तव्य नहीं है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य नहीं है? देश की रक्षा करना, समाज में भाईचारे की भावना विकसित करना, सामाजिक संस्कृति का महत्व समझना, स्मारकों तथा राष्ट्रीय महत्व के स्थानों की रक्षा करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्मारकों तथा राष्ट्रीय महत्व के स्थानों की रक्षा करना, ये कर्तव्य नहीं है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में नागरिकों के कुल कितने मूल कर्तव्यों को उल्लेख किया गया है? ग्यारह, बारह, पंद्रह या बीस? तो वर्तमान में दोस्तों ग्यारह है, कितने हैं? ग्यारह मूल कर्तव्य, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह। और उन्नीस सौ छिहत्तर में दोस्तों कितने जोड़े गए थे? दस। कितने जोड़े गए थे? दस। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, जिसमें दस मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। ग्यारहवां मूल कर्तव्य दो हज़ार दो छियासीवां संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। नेक्स्ट देखिए, भारत में छह से चौदह वर्ष के बच्चों का शिक्षा का अवसर प्रदान करने से संबंधित उपबंध जोड़ा गया। तो दोस्तों छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो, ये मैं आपको बहुत बार बता चुका, ठीक है। तो ये प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे दोस्तों। अब चलिए आ जाते हैं अपन नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, नीति निर्देशक तत्वों से संबंधित। नीति निर्देशक तत्वों की यदि अपन बात करें थोड़ी सी, तो नीति निर्देशक तत्व है दोस्तों, ये भाग चार में इनका उल्लेख है, भाग चार में, कौन से में?
अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक। और ये लिए गए हैं दोस्तों आयरलैंड के संविधान से। कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। और इनके बारे में बता भी चुका दोस्तों, ये राज्य के लिए है, व्यक्ति के लिए नहीं है। ठीक है, तो अब चलिए शुरू करते हैं इसका टेस्ट। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, नीति निर्देशक तत्वों का प्रावधान भारतीय संविधान के किस भाग में है? भाग चार, भाग पाँच, भाग पाँच, भाग छः। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीति निर्देशक तत्वों का प्रावधान भारतीय संविधान के किस भाग में है? तो भाग चार में। नेक्स्ट है, किसका कथन है कि कोई सरकार निदेशक तत्वों की उपेक्षा करती है तो उसे निश्चित ही इसके लिए जनता के समक्ष उत्तरदायी होना पड़ेगा? पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये कथन किसका है? तो ये कथन है दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा संविधान के किस अनुच्छेद में निरूपित है? अनुच्छेद सैंतीस, अनुच्छेद अड़तीस, अनुच्छेद उनचालीस, अनुच्छेद पचास। कल्याणकारी राज्य की अवधारणा संविधान के किस अनुच्छेद में निरूपित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद अड़तीस में कल्याणकारी राज्य की अवधारणा उल्लेखित है। नेक्स्ट है, ये सिद्धांत ऊंचे ऊंचे आदर्शों की घोषणाएं हैं। यह वक्तव्य किसके बारे में कहा गया? उद्देशिका, निदेशक तत्व, मूल अधिकार या मूल कर्तव्य। तो दोस्तों ये है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नीति निर्देशक तत्वों के बारे में कहा गया है। यह सिद्धांत ऊंचे ऊंचे आदर्शों की घोषणाएं करता है लेकिन पालन इनका नहीं होता, और हकीकत बात है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए, बाकी नीति निर्देशक तत्वों का यदि सरकार पालन करने लग जाए तो अपना जो भारत है वो स्वर्ग बन जाएगा। हकीकत बात है, यदि राज्य सरकारें नीति निर्देशक तत्वों का पालन करने लग जाएगी तो ये भारत है ये स्वर्ग बन जाएगा। ये किसी ने कथन भी ऐसा कहा था। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान का यह भाग फेबियन समाजवाद की ही स्थापना करता है, यह किस भाग से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर जल्दी से बताइए। मूल कर्तव्य, उद्देशिका, नीति निर्देशक तत्व या मूल अधिकार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीति निर्देशक तत्व। अब यहाँ आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा होगा, फेबियन समाजवाद क्या होता है? तो दोस्तों फेबियन समाजवाद है ये एक विचारधारा है ब्रिटेन की। किस देश की? ब्रिटेन देश की एक विचारधारा है फेबियन समाजवाद, जो समाज सुधार से संबंधित है। किससे संबंधित है? समाज सुधार या समाज कल्याण से संबंधित विचारधारा है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अधिक सही है? मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व एक दूसरे के पूरक हैं। मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्व एक दूसरे के विरोधी हैं। मौलिक अधिकार मौलिक अधिकार निदेशक तत्वों के ही भाग हैं, निदेशक तत्व मौलिक अधिकारों के ही भाग हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? निम्नलिखित में से कौन सा कथन है अधिक सही है? तो मौलिक अधिकार और नीति निदेशक तत्व एक दूसरे के क्या है? पूरक हैं। नेक्स्ट है, नीति निदेशक सिद्धांतों का क्या लक्षण है? सॉरी, नीति निदेशक सिद्धांतों का क्या लक्ष्य है? यानी इनका लक्ष्य क्या होता है नीति निदेशक सिद्धांतों का? समाजवादी एवं कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना, लोकवादी राज्य की स्थापना करना, हिंदू राज्य की स्थापना करना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीति निर्देशक सिद्धांतों का क्या लक्ष्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समाजवादी एवं कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है? श्रमिकों के लिए जीवन, पारिश्रमिक, महिलाओं के लिए आरक्षण, नीति निर्देशक तत्वों का पालन या ग्राम पंचायतों का गठन। तो कौन सा सिद्धांत नहीं है? तो महिलाओं के लिए आरक्षण, ये सिद्धांत नहीं है। <clears throat> Next देखिए, निदेशक तत्वों का प्रावधान भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में किया गया है? अनुच्छेद 20 से 50, अनुच्छेद 33 से 52, अनुच्छेद 36 से इक्यावन, अनुच्छेद 38 से उनसठ। तो नीति निर्देशक तत्वों का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद 36 से इक्यावन। नेक्स्ट है, नीति निर्देशक तत्वों के बारे में यह कथन किसका है कि यह एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की इच्छा पर निर्भर करता है, यानी पोस्ट डेटेड चेक। नीति निर्देशक तत्वों को पोस्ट डेटेड चेक की संज्ञा किसने दी? के टी शाह, भीमराव अंबेडकर, जेनिंग्स, पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? के टी शाह। यानी एक ऐसा चेक है जिसका भुगतान बैंक की इच्छा पर निर्भर करता है। नेक्स्ट देखिए, संविधान के अनुच्छेद इक्यावन का संबंध किससे है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा, समाजवादी राज्य की स्थापना, राम राज्य की स्थापना या कल्याणकारी राज्य की स्थापना। तो संविधान के अनुच्छेद इक्यावन का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा। नेक्स्ट देखिए, पच्चीसवां संविधान संशोधन का क्या उद्देश्य था? पच्चीसवें संविधान संशोधन का उद्देश्य क्या था? उद्देश्य का के महत्व को बढ़ाना, मूल कर्तव्य के महत्व को बढ़ाना, मूल अधिकारों के महत्व को बढ़ाना, नीति निर्देशक सिद्धांतों के महत्व को बढ़ाना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? नीति निर्देशक सिद्धांतों के महत्व को बढ़ाना। नेक्स्ट देखिए, असत्य कथन कौन सा है? नीति निर्देशक तत्व सकारात्मक स्वरूप के हैं, नीति निर्देशक तत्व वाद योग्य हैं, नीति निर्देशक तत्व सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र के संस्थापक है, नीति निर्देशक तत्व राज्य की सफलता के मापदंड है। तो असत्य कथन कौन सा है? नीति निर्देशक तत्व वाद योग्य है, बिल्कुल नहीं है दोस्तों, नीति निर्देशक तत्व वाद योग्य नहीं है। बाकी सारे सही है। नीति निर्देशक तत्व सकारात्मक स्वरूप के हैं, नीति निर्देशक तत्व सामाजिक आर्थिक लोक कल्याण के संस्थापक है, नीति निर्देशक तत्व राज्य की सफलता के मापदंड हैं। अब चलिए दोस्तों चर्चा कर लेते हैं अपन नीति निर्देशक तत्वों और मूल कर्तव्य से संबंधित पीछे की परीक्षा में आए हुए प्रश्नों की। तो देखिए पहला प्रश्न आपके सामने है स्क्रीन पर, इधर देखिए आप, कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेशन भारत के संविधान में है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में, राज्य के मौलिक अधिक राज्य के मौलिक अधिकारों के अध्यायों में, संविधान की सातवीं अनुसूची में, संविधान की प्रस्तावना में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेशन भारत के संविधान में कहाँ किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राज्य राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। नेक्स्ट है, संविधान निम्न में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है? बच्चों के, स्त्रियों के, जनजातियों के या दलितों के? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो का, जल्दी से बताइए। बच्चों के, स्त्रियों के, जनजातियों के। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? सी। नेक्स्ट देखिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार अदा किया जाता है। किसने कहा था? भीमराव अंबेडकर, के एम मुंशी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या के टी शाह। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अभी ये रिपीट हुआ है प्रश्न, तो के टी शाह हो जाएगा। क्या? के टी शाह। ये यूपीएससी, यूपीपी सीएससी मेन में आया था दोस्तों 2007 में, और अन्य जगह भी। दोस्तों पॉलिटिकल साइंस, ज्योग्राफी और इतिहास प्रश्न रिपीट होते हैं। और हकीकत बताऊं, रीट का जो पाठ्यक्रम है ना, इसमें कोई बंदा यदि बैठ करके पीछे के प्रश्नों को लिखने लग जाए ना, तो रीट में उससे बाहर कुछ नहीं आता। हकीकत बात है। यदि वो अपने पास ऐसे एक बुकलेट तैयार कर ले 2000-3000 प्रश्नों की, लिख लिख कर आए हुए प्रश्नों की, तो उससे बाहर कुछ नहीं जाना। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा या से राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल हैं? मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध, मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजन से भिन्न उपयोग का प्रतिषेध या उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है? दोस्तों ये थोड़ा सा अटपटा सा दोबारा पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा या राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है? इनमें से कौन सा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है? तो देखिए पहला है मानव के दुर्व्यवहार और बलात् श्रम का प्रतिषेध, दूसरा है मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के या औषधिजन्य प्रयोजनों से भिन्न उपयोग का प्रतिषेध। यूपीपीएससी मेन में आया वो प्रश्न है दोस्तों, थोड़ा सा टफ है, भाषा टफ है इसकी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? केवल बी है वो शामिल है, ठीक है। <clears throat> ये मूल अधिकार में दोस्तों मानव दुर्व्यापार और बलात् श्रम वाला, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति के निदेशक तत्वों में निहित है? निम्न में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निहित है? अपराधों के लिए दोषी के संबंध में संरक्षण मूल अधिकार में, प्राण और देह स्वतंत्रता का संरक्षण मूल अधिकार में है। <clears throat> नेक्स्ट है अल्पसंख्यक वर्गों के संरक्षण का हित। नेक्स्ट है पुरुषों और स्त्रियों दोनों का समान कार्य के लिए सम्मान वेतन। तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा, सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन, ठीक है, ये नीति निर्देशक तत्व है। नेक्स्ट देखिए, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में निम्न में से किसके बारे में संविधान शांत है? प्रौढ़ शिक्षा, कर्मगारों को निर्वाह मजदूरी, गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता, बालकों की प्रारंभिक शिक्षा जब वह छह से जब तक कि वह छह वर्ष की आयु प्राप्त ना करे, यानी प्रारंभिक शिक्षा की बात हो रही है यहाँ पर, तो किसके लिए मौन है? तो प्रौढ़ शिक्षा के लिए मौन है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है? निम्न में से कौन एक नीति राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में शामिल है? राज्य के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का प्रयास करेगा। राज्य किसी व्यक्ति को कानून के समक्ष सम्मान से मना नहीं करेगा। राज्य किसी व्यक्ति को उसके धर्म, कुल, जाति, लिंग तथा जन्म स्थान के आधार पर प्रभेद नहीं करेगा या अस्पृश्यता प्रवर्तन। तो कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है? बस बात इतनी है। <coughs> तो ये तो है मूल अधिकार दोस्तों, ये है नीति निर्देशक तत्व। नेक्स्ट देखिए, सूची फर्स्ट तथा सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए। देखिए अनुच्छेद 40, अनुच्छेद 41, अनुच्छेद 44, अनुच्छेद 48। इधर है ग्राम पंचायतों का गठन, काम करने का अधिकार, समान नागरिक संहिता, कृषि एवं पशुपालन का गठन। तो आप इनका मिलान कीजिए एक एक का।
तो अनुच्छेद 40 बताइए क्या होगा? ग्राम पंचायतों का गठन। अनुच्छेद 41 काम करने का अधिकार, अनुच्छेद 44 समान नागरिक संहिता और अनुच्छेद 48 कृषि और पशुपालन का गठन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, समान कार्य के लिए सम्मान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है। मौलिक अधिकारों में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का अंग है, मौलिक कर्तव्य है या आर्थिक अधिकार है। तो बहुत सिंपल सा है, सम्मान कार्य के लिए सम्मान वेतन राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का क्या है, अंग है। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? आईएएस 2009 में आया हुआ है। देखिए, पूर्वोक्त केंद्रीय सरकार के लिए है और उपरोक्त राज्य के लिए। नेक्स्ट देखिए, पूर्वोक्त संविधान का अंश नहीं है जबकि उपरोक्त है। निर्देश परिवर्तनीय नहीं है जबकि अधिकार परिवर्तनीय है, उपरोक्त में से कोई। इतना टफ नहीं आएगा दोस्तों, अपने रीट के लेवल का नहीं है ये प्रश्न। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, निर्देश परिवर्तनीय नहीं है जबकि अधिकार परिवर्तनीय है। नेक्स्ट देखिए, यह धारणा है कि भारत एक कल्याणकारी राज्य है, सर्वाधिक दर्शित होती है। यूपीपीसीएस में 2004 में संविधान की प्रस्तावना द्वारा, मौलिक अधिकारों द्वारा, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों द्वारा या मौलिक कर्तव्यों द्वारा। यह धारणा कि भारत एक कल्याणकारी राज्य है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य, कल्याणकारी राज्य, नीति निर्देशक तत्व। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित राज्य के नीति के निदेशक तत्वों के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार कीजिए। देखिए, इन पर विचार करना है दोस्तों। भारतीय नागरिकों के लिए सम्मान नागरिक संहिता सुरक्षित करना, ग्राम पंचायतों को संगठित करना, आईएएस प्री 2012 में आया हुआ है। ग्राम पंच ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना, सभी कर्मगारों के लिए यथोचित अवकाश तथा सांस्कृतिक अवसर सुरक्षित करना। उपरोक्त में से कौन से गांधीवादी सिद्धांत हैं जो कि नीति निर्देशक तत्वों में दिखाई देते हैं? तो बताइए। तो ये दो ही है दोस्तों, ग्राम पंचायतों को संगठित करना और ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना। ये दोस्तों गांधीवादी सिद्धांत पर आधारित इनमें दिखाई देते हैं नीति निर्देशक तत्वों में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक तत्व या चुनाव आयोग द्वारा। भारत में पंचायती राज प्रणाली, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी। और दोस्तों प्रत्येक ग्राम पंचायत है वो हनुमान चालीसा पढ़ती है। क्या पढ़ती है? हनुमान चालीसा पढ़ती है। तो ग्राम पंचायतों का उल्लेख अनुच्छेद 40 में किया गया है, ठीक है, याद रखना।
नेक्स्ट है, राज्य के निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य राजनीतिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, सामाजिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, गांधीवादी प्रजातंत्र को स्थापित करना या सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। तो चौदह का राइट आंसर हो जाएगा डी, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान के जो नीति निर्देशक सिद्धांत है उनका विचार कहाँ से लिया गया? आयरलैंड के संविधान से, कनाडा के संविधान से, दक्षिण अफ्रीका के संविधान से या ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। तो पंद्रह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का विचार कहाँ से लिया गया? आयरलैंड के संविधान से। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद अड़तालीस का, अनुच्छेद तिरालीस का या अनुच्छेद इकतालीस। तो दोस्तों सोलह का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, अनुच्छेद इक्यावन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में नहीं है? पुरुष और स्त्रियों को समान कार्य हेतु सम्मान वेतन, जीविकोपार्जन हेतु पर्याप्त साधनों का सम्मान अधिकार, अस्पृश्यता उन्मूलन, काम हेतु न्याय संगत और मानवोचित दशाओं में रहे। तो कौन सा होगा दोस्तों? सी। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल नहीं है? तो अस्पृश्यता का तो दोस्तों मूल अधिकार है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन संविधान के बयालीसवें संशोधन द्वारा नीति निर्देशक तत्वों में नहीं जोड़ा गया? नहीं जोड़ा गया। शोषण से बच्चों एवं वयस्कों की सुरक्षा, समान न्याय तथा निःशुल्क कानूनी सलाह, समान आचार संहिता, उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? समान आचार संहिता, ये नहीं जोड़ा गया, बाकी सारे जोड़े गए। नेक्स्ट देखिए, भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है। भारत के कल्याणकारी राज्य होने का विचार पाया जाता है संविधान की प्रस्तावना में, मौलिक अधिकारों में, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में तथा ए सी दोनों। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? संविधान की प्रस्तावना में भी मिलता है कल्याणकारी राज्य का विचार और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में भी मिलता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा उद्योगों के प्रबंधन में कर्मगारों की भागीदारी का प्रावधान किया गया? अनुच्छेद तिरालीस, अनुच्छेद तिरालीस ए, अनुच्छेद पैंतालीस, अनुच्छेद सैंतालीस। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, अनुच्छेद तिरालीस ए।
नेक्स्ट है बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पारित किया? उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ उन्यासी, उन्नीस सौ इक्यासी। बंधुआ मजदूर याद रखना दोस्तों, बंधुआ मजदूर अधिनियम है वो उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित हुआ था। कब? उन्नीस सौ छिहत्तर में। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से एक राज्य नीति निदेशक तत्व नहीं है। मद्य निषेध, गो संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण या चौदह वर्ष तक की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा। तो कौन सा एक नीति निर्देशक तत्व नहीं है? तो देखिए मद्य निषेध है, गो संरक्षण है, पर्यावरण संरक्षण है, ये दोस्तों ढंग से उल्लेखित नहीं है। छः से चौदह होता तब तो चलता, अब जीरो से चौदह है या चौदह वर्ष का मतलब यहाँ क्या है, तो इसका राइट आंसर यही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इनमें से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है। मद्य निषेध, काम का अधिकार, समान कार्य हेतु समान वेतन या सूचना का अधिकार। दोस्तों प्रश्न ऐसे ही ऐसे पूछे गए हैं, इनमें से कौन सा है कौन सा नहीं है, तो ध्यान रखना दोस्तों कौन सा है कौन सा नहीं है, अंदर जाने की जरूरत नहीं है, ऊपर ऊपर के प्रश्न आते हैं। तो तेईस का क्या हो जाएगा? डी, सूचना का अधिकार। इनमें से कौन सा राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है? तो मोटा मोटी मैं आपको बात करूं तो अपन ने नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्यों के इतने प्रश्न देखे हैं, इनमें से अपन को ऊपर ऊपर का ये पता होना चाहिए कि ये है और ये नहीं है। अनुच्छेद नहीं पूछते, <clears throat> अनुच्छेद नहीं पूछते, सिर्फ इतना पूछते हैं कौन सा है कौन सा नहीं है। अनुच्छेद पर्टिकुलर कोई दो चार के याद रखने हैं, जैसे पशु बलि वाला, ग्राम पंचायतों के गठन वाला, समान कार्य हेतु समान वेतन वाला और एक छः से चौदह वर्ष तक बालकों की शिक्षा वाला। बस ये चार ही याद रखने नीति निर्देशक तत्वों में अनुच्छेद तो, बाकी अपन को नीति निर्देशक तत्व आंखों में से निकले होने चाहिए कि ये होता है ये नहीं होता। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य का नीति निर्देशक तत्व है? समान नागरिक संहिता, प्रेस की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, विधि के समान संरक्षण। तो ये तो नीचे वाले तो सारे के सारे मूल अधिकार है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, समान नागरिक संहिता। नेक्स्ट है भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो देखिए भारत सरकार द्वारा आरंभ किए गए राष्ट्रीय सामाजिक सहायतार्थ कार्यक्रम में भारत के संविधान के उपयुक्त उपबंधों में से कौन सा या से पूरे होते हैं? मूल अधिकार से होते हैं, मूल कर्तव्य से होते हैं, या राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से होते हैं, या केवल इनमें से एक कौन से से होते हैं, वो आपको करना है इसका ऑप्शन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल बी। जो राज्य का नीति निर्देशक तत्व है वो भारत सरकार द्वारा आरंभ किए गए राष्ट्रीय सामाजिक सहायतार्थ कार्यक्रम में भारत के संविधान के उपयुक्त उपबंधों में से आ, इनको पूरा करता है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? मौलिक कर्तव्य नहीं है। राष्ट्रगान का सम्मान करना, राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना, राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना, प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना। <clears throat> ध्यान रखिए, मौलिक कर्तव्य का प्रश्न है ये, तो ये नहीं है। राष्ट्रीय महत्व के स्थानों और स्मारकों की रक्षा करना, राष्ट्रगान का सम्मान करना मौलिक कर्तव्य है, राष्ट्रीय संपत्ति का बचाव करना मौलिक कर्तव्य है, प्राकृतिक वातावरण का संरक्षण और सुधार करना मौलिक कर्तव्य है। नेक्स्ट है, बयालीसवें संविधान संशोधन के दस आचार आदेश को किस नाम से जाना जाता है? मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, पंचायती राज के सिद्धांत या राज्य के नीति निर्देशक तत्व। तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा दोस्तों जो दस अच्छी बातें जोड़ी गई थी उनको किस नाम से जाना जाता है? तो मौलिक कर्तव्य के नाम से जाना जाता है, सीधी सी बात है। नेक्स्ट है, भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार शामिल है। अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद अड़तालीस ए, अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद छप्पन। तो अट्ठाईस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद अड़तालीस ए है, प्राकृतिक पर्यावरण और पशु बलि वाला है दोस्तों ये। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है? ग्राम पंचायत, राष्ट्रीय ध्वज, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या वन्य प्राणी। तो उनतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, वन्य प्राणी। निम्न में से किस एक का संरक्षण भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है? तो वन्य प्राणियों का बचाव करना भारतीय नागरिक का मूल कर्तव्य है। नेक्स्ट है, एक नागरिक के मूल कर्तव्यों में निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य सम्मिलित नहीं है? प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा एवं उनका संवर्धन, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को संजोए रखना और उनका पालन करना। तो ये तो दोनों ही है दोस्तों, कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। तो देखिए, अस्पृश्यता को मिटाने की ओर प्रयास करना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और मानवतावाद और ज्ञान अर्जन तथा सुधार की भावना का विकास करना। तो ये नहीं है दोस्तों, सी सिंपल सा है, सी नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो कौन सा है, ऑप्शन आपके सामने है, देख लीजिए फिर बताइए कौन सा है। तो हमारी मिली जुली संस्कृति की संवर्ध और विरासत को संरक्षित करना दोस्तों मौलिक कर्तव्य है और नीति निर्देशक तत्व है, इनको याद कर लेना, इनके अनुच्छेद मत याद करना चाहिए। जो नीति निर्देशक तत्व है उसके भी अनुच्छेद याद करने की जरूरी नहीं है, नाम याद रहने चाहिए बस। <clears throat> Next है, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? <clears throat> सत्य नहीं है दोस्तों। तो ये तीन सत्य हैं, ये सत्य नहीं है। उन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है, ये सत्य नहीं है, बाकी सारे सत्य हैं। आप इनको देख सकते हैं आराम से। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का भाग नहीं है। भारतीय संविधान के भाग चार क में मौलिक कर्तव्य गिनाए गए हैं। अनुच्छेद इक्यावन ए भारतीय नागरिक के ग्यारह मूल कर्तव्यों की व्याख्या करता है। तो कौन सा कथन गलत है? तो मूल कर्तव्य मौलिक अधिकारों का हिस्सा है, ये गलत है, बाकी तीनों क्या है, सही है बिल्कुल। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? लोक चुनाव में मतदान करना, वैज्ञानिक प्रवृत्ति विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, संविधान के प्रति निष्ठावान रहना और उसके आदर्शों का सम्मान करना। तो चौंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। ये नहीं है दोस्तों मूल कर्तव्य, बाकी सारे हैं। नेक्स्ट है बयालीसवां, संविधान अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर से भारतीय संविधान में एक नया अध्याय जोड़ा गया, तो वो कौन सा जोड़ा गया था दोस्तों? सिंपल सा मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया? ग्राम पंचायतों का संगठन, गोवध निषेध, मुफ्त कानूनी सलाह या सम्मान नागरिक संहिता। तो कौन सा नीति निर्देशक तो, तो बाद में जोड़ा गया था दोस्तों? तो जल्दी से बता दीजिए। मुफ्त, मुफ्त बोल दिया दोस्तों मैंने, मुफ्त ही है, मुफ्त कानूनी सलाह। नेक्स्ट है, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करने और उसे अक्षुण्ण रखने के मूल कर्तव्य को इक्यावन ए में किस स्थान पर रखा गया है? चौथे, पहले, दूसरे या तीसरे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पहले। भारत की प्रभुता, एकता, अखंडता को अनुच्छेद इक्यावन में किस स्थान पर रखा गया? तो पहले स्थान पर आर एस दो हज़ार चौदह में आया हुआ ये। नेक्स्ट देखिए, संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल है? अनुच्छेद इक्यावन का, अनुच्छेद पचास का, अनुच्छेद इक्यावन का, अनुच्छेद इक्यावन का। तो जल्दी से बताइए दोस्तों कौन सा होगा इसका राइट आंसर? अड़तीस का सी, इक्यावन का में है दोस्तों।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए दोस्तों, भाग सेकंड में नागरिकता, भाग थर्ड में मूल अधिकार है, भाग फोर्थ में राज्य के नीति निदेशक तत्व है, लेकिन जो मूल कर्तव्य है वो भाग पाँच में नहीं है, भाग चार क में है, ठीक है, भाग चार क में, तो ये नहीं है दोस्तों। तो नेक्स्ट प्रश्न हो चुके हैं दोस्तों ये तो अपने। तो आज की क्लास ये कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, और दोस्तों निश्चित रूप से यहाँ से प्रश्न जरूर आएगा, चाहे आप किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हो, ये मेरा वादा है, क्योंकि प्रश्न घूम फिर कर यहीं से आते हैं। ओह।